वायरलेस माइक है यह मेरे साथ एक स्कैम हुआ था मैं वह भी बताऊंगा आपको और किया था 4-2% अब एमजोन वालों ने सिलर ने हमें सिंगल वाला माइक बेज दिया तो यह है सिंगल वाला माइक और इसमें एक रिसीवर एक माइक्रोफोन है यह डबल वाला है इसमें क्य हेलो अबर्वर्वन जाटन मिल पे आपका एक बार फिर स्वागत है मैं आपका दोस्त आपका होस्त परदीप अपने तह दिल से अपने चैनल पे स्वागत करता हूं और आज की इस वीडियो में हम लाए हैं बहुत ही बड़िया माइक और यह है वायरलेस माइक यह माइक की मेरी तीसरी वीडियो है दो वीडियो मैंने बना के डाली हुई है अपने चैनल पे एक तो सोनी का माइक लिया था उपर लिंक आ रहा होगा अपने राइट साइट पे अगर आपने लेना है आप मोटो बलोगिं करते हैं या यूटूबर है तो आप उसको क्लिक करके बहुत देख लेना यह हमने तीसरा माइक लिया है यह है वायलेस माइक क्योंकि काफी कम लेंड आ रहे थी आप सभी भाईयों की आपकी वाइस क्वाइश कोर्टी बीच बीच में मलग कि कम हो जाती है कभी बढ़ जाती है क्योंकि आगे-पीछे होने से वाइस का फरक तो पढ़त मैं तो मैंने निकाली दी थी तो यह हम खोल लेते हैं तो यह हमारा एक बहुती चोटा सा हाड केस है तो खोलते हैं तो खोलने पे हमें क्या मिलता है तो खोलने पे हमें मिलता है यह हमारा बॉक्स इसमें हैं माइक हमारे दो माइक हैं और एक रिसीवर है हवा को रोकने के P R RS और T RS यो T R RS है ये Mobile में फिट होता है दूसरा रसीवर में फिट होता है ये अक औरर केबल दीगई है ये दोनों ही ट रस ऑर ये एक लगए गी कैमरा में कैमरा म》चाए DSLR हो चाहे Go Proแक्शन कैमरा हो उसमें रगेगा एक लगेगा रेसीवर में, तो ये दो तरह की लिए दी गई हैं, भायर, इसके भचित के लावा है। है ये टाइप C केबल, ये हमारे pero Ohlas चार्जिंग के लिए काम आती है यह बॉक्स में डारेक्ट चार्ज कर लेते हैं और डारेक्ट आप अपना माइक को भी चार्ज कर सकते हैं रिसीवर को भी चार्ज कर सकते हैं यूजर मैनुल दिया हुआ है और इसके इलावा हमें कुछ नहीं मिलता है अब बात करेंगे अपने बॉक्स की इसमें हमें आता है दो हमें मिलते हैं माइक और यह वाइलिस माइक है और एक है रिसीवर माइक निगाल लेता हूं मैं यह देखिए कितना कम-पक्क है कितना चोटा है इसके पहले मैंने जितनी मैईक देखें बहुत भड़े-बड़े आते हैं प्रिप से कघुल में दोर से कडे काफिन दूर से बिलकी बिलकी नजर आता है लेकिन यह बहुत ही कंपैक्ट है और मैं बता हुआ है एक माइक उसके साथ क्लिप नगी है और इसको आप अपने शार्ट या टी शार्ट पे इस तरह लगा सकते हैं और कहीं भी आप चलते चलते बात करें यह है हमारा रिसीवर और यह फिट होगा हमारे मुवाइल पे या हमारे एक्शन कैमरा पे इसमें तीन तरह की वोल्म है अगर आपको जिस हिसाब से आपको वोल्म रिकॉर्ड करनी है वो प्लस माइनस दिया हुआ है यह दोनो यह लेख लीजिए और इसके साथ टाइप सी आपका पोड दिया हुआ है चार्जिंग के लिए और यह ओन आफ का बटन दे रखा है तो यह चार्जिंग स्लोट दिया गया है इसमें टाइप सी का इसमें यालो आप बटन देख रहे हैं यह है और इसमें और जादी है यह दो नौयस चका और आप प्रेस करें यह तो घ्रीन घर्चारण चल गए तो यह ऑस ङुआख क्या अंस पर आपको भी यह लेखा है लेकिन तो यह सारा सीस्टम है इसमें हमारे जो माइक में है तो अब हम इसको इंस्टाल कर लेते हैं अपने gopro पे और इसको आप अपनÉ मुबायल पे भी इंस्टाल कर सकते हैं अपने action camera, dslr camera इन सभी पे आप इंस्टाल कर सकते हैं तो मेरे पास तो है अपना gopro इस पे मैं अभी इसको इसको इंस्टाल करके दिखाऊंगा तो सबसे पहले लेते हैं हम अपना receiver और इसमें भी clip लगी हुई है यह दिखिए और clip को ह हम यह हमारा slot दे रखा है gopro में यह दो तरह के slot है या तो यहां पर लगा दो आप साइड में इस तरह से यह लग गया है साइड में या फिर उपर भी लगा सकते हैं यह देखिए यह हमने उपर भी लगा दिया दोनों जगा फिट हो और यह कितना compact है छोटा है बाकि आप ज सबसे पहले हम इसमें अटैज कर लेते हैं यह और दूसरा हम अटैज करेंगे अपना external माइक है जो गोपरो गा इसमें जैक दे रखा है 3.5 यह यह लग गया इस तरह से हमारे connection हो गया यह complete हो गया हमारे action camera इसमें एक खासित हो रहा है जैसी आप box से बार निकालते हैं तो य बॉक्स में डालते है oh cream remark खतम हो जाती है और चारज्जिंग चारलु हो जाती है तो इसौं में भी charger है जो आपको लो इस aten इसमें बहुत होता है, इसमें department बोचार्ज होख कर दो ऑा बहुत होता है अर्ट हो इसमें कंपनिय ने द्यौट गिया है यह 8 hour इसका backup रहेगा तो मैं अभी इसको test करने वाला हूँ तो मैं थोड़ा distance में जाओंगा और अगली जो voice आप सुनेंगे वो GoPro के थूरू ही सुनेंगे हलो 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 माइक टेस्टिंग 1,2,3 हलो हलो माइक टेस्टिंग 1,2,3 तो अब मैं जो voice मेरी record हो रही है गोपरो के अंदर वो हमने जो हॉली लेंड लायक एमबन के थूरू record हो रही है तो इसको हम थोड़ा आगे पीछे करता हूँ दूर कर देता हूँ ताकि आपको पता चले कि ये कितना काम कर रहा है इसको मैं दूर रख देता हूँ यहाँ पे रख देता हूँ मैं घर के बाha जा रहा हूँ देरे देरे तो इसमें पता चल जाएगा हमारे को घर के बाहर ये voice record होती है या नहीँ आप मैं घर के बाहर आगया हूँ तो होपसो हमारी recording होड़ी होगी यह देखिए है तो यह मैं घर के काफी बार आ गया हूँ काफी दूर आ गया हूँ और उमीद है कि काफी बड़िया रिकार्डिंग हो रही होगी और Master अब मैं इसकी नॉइस कैंसलिंग कर देता हूँ तो अब वाइस कैंसलेशन शुरू हो गया है और शोर आपको अलगी नहीं सुनाई दे रहा होगा जो इसके साथ नॉइस मेरी जो रिकॉर्ड हो रही होगी वो नहीं सुनाई दे रही होगी क्योंकि काफी शोर है पीछे और आपको कैसी लगी मेरी वाइस क्वाल्टी एक मेसेज उरू करना है कि बाहर आपको सुनाई दे रही थी नहीं दे रही थी अब भी शुर्टा निकलाया है इसकी नॉइस आई के नहीं आई अब हम इसको वापस अपना स्टीरियो मोड में कर देते हैं अभी यह यह तो हम आगे हैं बापसी अपने कमरे में अंदर भी जाता हूँ है थोड़ा काफिया आगे तक आपको पता चल जाएगा किया कितनी रिये जा है इसकी काफी अंदर तक आगे हूँ मैं अब अपने लास्ट में कमरे में तो अभी होप सो कि वाइस रिकार्ड हो री हो तो इस वज़े से मैंने यह माइक लिया है क्योंकि हम हम कैमरे से दूर चले जाते हैं तो हमारी वईस क्वाल्टी बिल्कोभ प्लूर हो जाति है बहुत कम हो जाती है कई बार तो सुनाई भी नहीति है जिसकी वज़ा से मुझे यह माइक भाइ करना पड़ा और अगली सीरीज में आपको हम इसकी का माइक का यूज करेंगे तो आपको इसकी वाइस कैसी लेगी एक कमेंट जरूर करना और कोई भी क्यारी हो प्लीज प्लीज मुझे मैसेज जरूर करना मैं आपको रिपलाई करूँगा तो इसका मैं प्राइस बता देता हूँ जो सिंगल परसन हमारा माइक है वो आता है 6500 का पूपरसन माइक का जो प्राइस है ग्यारा चार्सो और पे लिस्टिड है प्रोड़क्त बहुत अच्छा है चोटा है रेंज अच्छी है चार्जिंग इसकी जो इसकी बैक अफ है वो भी काफी शानदार है तो मैं तो हाइली रिक्मेंट गरूँगा आपको ये अपना लेने के लिए अपना माइक तो अन्द में दोस्तो राइड हार्ट राइड से बंदे मातरम जैहिन